संजय राउत अभी कुछ दिन पहले ही जेल से बाहर आए हैं, लेकिन फिर से उनके जेल जाने को लेकर बड़ी खबर आ रही है। दरअसल संजय राउत के खिलाफ में कोर्ट ने बड़ा फरमान जारी कर दिया है, जिसकी ठाकरे और संजय राउत ने कभी परिकल्पना भी नहीं की होगी। कोर्ट के इस बड़े फरमान के बाद में ठाकरे गुट की शिवसेना में सन्नाटा पसरा हुआ है और राजनीतिक गलियारों में चर्चा हो रही है कि बीएमसी चुनाव से ठीक पहले संजय राउत के बिस्तर जेल में दोबारा से लगने वाले हैं। कोर्ट ने क्या बड़ा फैसला सुनाया है संजय राउत को लेकर के इस रिपोर्ट में हम विस्तार से समझेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। mumbai की दोस्तों एक विशेष मजिस्ट्रेट अदालत ने uddhav thackeray गुट के नेता और सांसद संजय राउत के खिलाफ में जो है बहुत बड़ा फरमान जारी कर दिया है। अदालत में पेश न होने पर उनके खिलाफ में कोर्ट की तरफ से गैर जमानती वारंट जारी कर दिया गया है। दरअसल शुक्रवार को संजय राउत के वकील सैनी जैन ने एक आवेदन दायर करके भारतीय जनता पार्टी के नेता kirit somaiya की पत्नी मेधा सोमैया द्वारा दायर मानहानि के मामले में सुनवाई में पेश होने से छूट मांगी थी। सोमैया के वकील लक्ष्मण कनाल और विवेकानंद गुप्ता ने आवेदन का विरोध किया और कहा कि संजय राउत कभी भी ट्रायल कोर्ट के सामने पेश नहीं हुए। कोर्ट ने इससे पहले 4 जुलाई 2021 को संजय राउत के खिलाफ में 5000 रुपए की जमानती वारंट जारी किया था। सांसद संजय राउत 13 जुलाई को एक कोर्ट के समक्ष पेश हुए थे, क्योंकि निचली अदालत छुट्टी पर थी और जमानती वारंट रद्द कर दिया गया था। kirit somaiya के वकीलों ने जोर देकर के कहा कि संजय राउत निचली अदालत के सामने कभी नहीं आए, जबकि सांसद के वकीलों ने अदालत से कहा कि वो अगली सुनवाई के दौरान अदालत में उपलब्ध रहेंगे। बावजूद इसके वो अदालत में उपलब्ध नहीं रहे, इसलिए जो kirit somaiya के तमाम वकील हैं उनकी तरफ से संजय राउत के वकीलों ने जो दरअसल आवेदन किया था उसका पुरजोर विरोध किया। दरअसल संजय राउत अगस्त में जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अदालत के सामने पेश हुए थे, जहां पर उन्होंने दोषी न होने की दलील दी थी। मजिस्ट्रेट पीआई मोकाशी ने दलीलें सुनने के बाद में संजय राउत द्वारा दायर छूट आवेदन को सिरे से खारिज कर दिया और उनकी मौजूदगी के निर्देश जारी कर दिए थे। सोमैया के वकीलों ने संजय राउत के खिलाफ में गैर जमानती वारंट जारी करने के लिए अर्जी दायर की। इसे कोर्ट ने स्वीकार करते हुए एनडब्ल्यूवी यानी कि नॉन बेलेबल वारंट जारी कर दिया। वहीं राउत की ओर से पेश हुए वकील जैन ने कहा कि वो ये जानना चाहते हैं कि क्या संजय राउत आज ही मजिस्ट्रेट अदालत में पेश होंगे और गैर जमानती वारंट रद्द करवाएंगे। जानकारी के मुताबिक मेधा सोमैया जब मजिस्ट्रेट के सामने पेश हुए, इस दौरान kirit somaiya भी कोर्ट में मौजूद थे। उन्होंने कहा कि संजय राउत ने उन पर करोड़ों रुपए का शौचालय घोटाले का झूठा आरोप लगा करके बदनाम करने की एक साजिश रची है। मेधा सोमैया ने उनके जो वकील हैं गुप्ता के माध्यम से अपनी शिकायत में दावा किया कि संजय राउत ने उनके और उनके पति के खिलाफ में निराधार और पूरी तरीके से अपमानजनक आरोप लगाए थे।
मेधा mumbai के रुइया कॉलेज में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की प्रोफेसर हैं। उन्होंने संजय राउत के खिलाफ में धारा चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ जो कि मानहानि के तहत आती है उसकी तहत जो है कार्रवाई की मांग की है। शिकायत में कहा गया कि 15 अप्रैल 2022 के आसपास और उसके बाद में संजय राउत ने मीडिया में उनके खिलाफ में दुर्भावनापूर्ण बयान दिए और आम जनता में प्रसारित किया गया। इससे पहले आपको पता होगा कि संजय राउत ने किरीट सोमैया पर भी आईएनएस विक्रांत का जो मामला है, जो आईएनएस विक्रांत युद्धपोत था, उसे लेकर चंदा इकट्ठा करने की जो है, चंदा इकट्ठा करके पैसा पैसे का गबन करने का गंभीर आरोप लगाया था संजय राउत ने। उसे लेकर भी किरीट सोमैया की तरफ से डिफेमेशन सूट उनके खिलाफ में फाइल किया गया था। और संजय राउत ने जो ये इतना हो हल्ला मचाया हुआ था राजनीतिक गलियारों में, एक के बाद एक तमाम जो लिब्रांडू पत्रकार हैं उनको इंटरव्यू देने में लगे हुए थे, जिसमें साफ तौर पर वो बार बार किरीट सोमैया के ऊपर लांछन लगाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जो किरीट सोमैया हैं उन्हें पूरी तरीके से बरी कर दिया गया, गया था इस मामले में। और सीधे तौर पर पुलिस की तरफ से कहा गया था कि जो भी संजय राउत की तरफ से आरोप लगाए जा रहे हैं या फिर जिन्होंने इस मामले को लेकर के किरीट सोमैया के खिलाफ में मामला दर्ज किया था, तो पुलिस की तरफ से साफ तौर पर कहा गया था ये सिर्फ और सिर्फ मीडिया में जो खबरें चल रही थी, सोशल मीडिया से ये सारी चीजें उठा करके उसी आधार पर उनके खिलाफ में मामला दर्ज किया गया था। लेकिन असल में आईएनएस विक्रांत का जो चंदे वाला जो मामला है उसमें कतई कोताही नहीं बरती गई है, यानी कि किरीट सोमैया ने एक रुपए की भी बेईमानी नहीं की है, इसलिए उन्हें बाइज्जत बरी कर दिया गया था। संजय राउत ने शौचालय घोटाले में किरीट सोमैया, उनकी पत्नी मेधा सोमैया पर गंभीर आरोप लगाए थे। उन्होंने कहा था कि शौचालय वाली जो स्कीम है उसमें करोड़ों रुपए ये डकार गए, तो उसी के एवज में पहले तो माफी मांगने के लिए कहा गया संजय राउत से, लेकिन संजय राउत ने जब माफी नहीं मांगी तो किरीट सोमैया और उनकी पत्नी मेधा सोमैया की तरफ से ये डिफेमेशन सूट यानी कि मानहानि का मुकदमा दायर किया गया था और यही मामला लगातार चल रहा था। संजय राउत इस मामले को इतना हल्के में ले रहे थे, सिर्फ एक बार जब वो आ, money laundering का जो मामला था, patra chawl लैंड घोटाला मामला, उसके तहत जब वो ऑर्थर रोड जेल में बंद थे तो उस समय उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए एक बार वो पेश हुए और उन्होंने दलील दी थी जज के सामने कि वो पूरी तरीके से निर्दोष हैं, उन्हें पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत फंसाने की कोशिश की जा रही। उसके बाद में कोर्ट की तरफ से समन पर समन भेजे गए, कोर्ट में लगातार सुनवाई चलती रही, लेकिन संजय राउत जरा भी कोर्ट में पेश होने के लिए नहीं पहुंचे, कोर्ट में पेश नहीं हुए। और इस पर सबसे बड़ी बात यह है कि आज संजय राउत के वकील कोर्ट में पेशी को लेकर के छूट मांगने के लिए आवेदन उनकी तरफ से दायर किया गया था।
यानी कि आप लोग समझ सकते हैं कि पिछली सुनवाई में भी संजय राउत कोर्ट में पेश नहीं हो रहे। पिछली सुनवाइयों को भी संजय राउत ने इतने हल्के में ले लिया, कोर्ट को इतना हल्के में ले लिया, इस मामले को इतना हल्के में ले लिया कि उन्होंने कोर्ट में पेश होकर के इस मामले की सुनवाई को करवाना भी मुनासिब नहीं समझा। इसीलिए जब आज आवेदन डाला गया तो kirit somaiya की तरफ से जो वकील हैं गुप्ता जी, उनकी तरफ से साफ तौर पर इसका विरोध किया गया और कहा गया कि संजय राउत को बार बार जो है बुलावा भेजे जाने के बावजूद भी वो कोर्ट में पेश नहीं हो रहे हैं। इसका मतलब यही है साफ तौर पर कि वो जो कानूनी प्रक्रिया है और जो कोर्ट है उसको ठेंगा दिखाने की एक तरीके से कोशिश कर रहे हैं, इसलिए इस आवेदन को सिरे से खारिज किया जाए। ये kirit somaiya और मेधा सोमैया के जो वकील हैं उनकी तरफ से ये अपील की गई और उनकी अपील को स्वीकार करते हुए कोर्ट ने इस आवेदन को, जिसमें संजय राउत के वकीलों के द्वारा छूट मांगी गई थी, उसे सिरे से खारिज करके जो एनबीडब्ल्यू यानी कि नॉन बेलेबल वारंट है वो सीधे तौर पर जारी कर दिया है। यह वारंट जारी होने के बाद में संजय राउत की गिरफ्तारी के आसार लगाए जो है लगाए जा रहे हैं। बहुत सारे लोग चर्चा कर रहे हैं कि बीएमसी चुनाव से ठीक पहले एक बार फिर से संजय राउत के जो बोरिया बिस्तरा है वो उनके घर से समेट करके जेल में लग सकते हैं। तो इसकी वजह से एक बार फिर से महाराष्ट्र के सत्ता के गलियारों में सियासी पारा चढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और जो uddhav thackeray गुट है और खुद संजय राउत कोर्ट के इस बड़े फरमान के बाद में, कोर्ट के इस बड़े फैसले के बाद में बहुत ही ज्यादा सकपकाए हुए दिखाई दे रहा है, क्योंकि कुछ दिन पहले ही एकनाथ शिंदे के जो मंत्री हैं दीपक केसरकर, उन्हें जेल में डलवाने की बात कर रहे थे संजय राउत की 2024 आते आते हम आपको जेल में डलवा देंगे, लेकिन अभी 2023 भी खत्म भी नहीं हो पाया, संजय राउत का जेल में जाना एक बार फिर से लगभग तय दिखाई दे रहा है। बहरहाल जो कोर्ट की तरफ से बड़ा फरमान जारी किया गया है, संजय राउत के वकीलों की तरफ से जो आवेदन दायर किया गया था उसे रद्द कर करके नॉन बेलेबल वारंट जारी कर दिया गया है संजय राउत के खिलाफ। मैं इस पर आपका जो भी पॉइंट ऑफ व्यू, आपकी जो भी राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।